बीबो मॉबाइल जो अब देश में ही निर्मी थोड़ा आए इसलिए इसे मेक इन इंडिया का नाम दिया गया है अगामी बर्षों में कमपनी देश की नंबर बन पर पहुँचना चाहती है जिसके लिए कमपनी से जुड़े अधिकारियों और करमचारियों भरपूर सहयोग चाहिए बीबो मुबाइल कंपनी देश के अभी तक तीसरे नमबर और हिमांचल परदेश में दूसरे नमबर पर पहुंच चुकी है ये बात वीबो मुवाइल कंपनी द्वारा सोलन में वाशिक पाई तो शिक वित्रन समारों के आयोसन पर कंपनी के अधिकारियों द्वारा कही गई समारों में कंपनी के हेड टैंग फैंक के बतार मुख्यतिती शिरीक हुए उन्होंने कहा कि भारत में वीबो की लोग प्रियता बढ़ती चारे है इसलिए कंपनी लगतार अपने उत्पादों को ग्राहकों के जिम्मेबारी पर खरा उतारने वाला बनने के लिए निरंतर परियास कर रही है समारो में रंगरंग सांस्किती कारेकरम विक्का भी अयोजन किया गया जिसमें कलाकारों ने हिंदी पहाडी वो पंजाबी गीतों पर नरित्ते कर एक से बढ़कर एक परस्तों दी दी कमपनी के पर देश प्रभारी करुन परकाश ने बताया कि बीबो कमपनी अपने क्राहकों के साथ साथ अपने करिमचारियों के भी हीतों का क्याल रखती है देश में जल्द वीवो कमपनी नमबर वन के मुकाम पर पहुँचेगी जिसका स्रे मोबाइल उपभुकताओं को जाता है उन्होंने बताया कि कमपनी का वीवो मोबाइल अब नुवाइडा में ही बननाने का कारे किया जा रहा है समारओं में हिमाचल प्रदेश के वविना श्यक्ति में उतकृस्त कारे करने वाले करीब 30 लोगों को समानित भी किया गया इस मिट का मेन उदश्य था हिमाचल में कारेरत कमपणी के विभिन करमचारियों जो उत्कृष्ट प्रदर्शन कर रहे हैं अपने विभाग में उन लोगों को समानित करना जिनकी वज़ा से ये कमपणी को आज लबग यहाँ पर तीन साल का समय हो चुका है हिमाचल में और न मार्केट में विभाग में इंडिया मोबाइल अवेलेबल है मेक इंडिया जो इंडियन गवर्मन्ट का एक काफी अच्छा इनिशेटिव है अगर हम विभाग की बात करते हैं तो विभा 60-70,000 फैमिलीज को रोजगार विभा दे रही है इंडिया में आने वाले टाइम में विभा काफी नहीं मोडल्स लाँच कर रही है अभी इस यर में ही नाइन मोडल कंपनी का आने वाला है मार्केट में विभा का मिन मोटीव है तो बिट टॉप नंबर वन कंपनी अरूंड दे वर्ल्ट